बाबा बागेश्वर ने रामेश्वरम जाकर एक विदेशी महिला को सिखाया सबक। कह रही थी बाबा बागेश्वर को पाखंडी। फिर जो हुआ लड़की के साथ, उसे देखकर तमिलनाडु के लोग हैरान रह गए, क्योंकि ऐसा चमत्कार पहले कभी नहीं देखा था। दोस्तों, आप बने रहे वीडियो में अंत तक, हम आपको देते हैं इसकी पूरी जानकारी। आप सभी जानते हो कि बाबा बागेश्वर अभी रामेश्वरम तमिलनाडु गए हुए हैं और वहीं पर हनुमान कथा और एक दिवसीय दिव्य दरबार लगेगा। लेकिन जहां पर भी गुरुजी जाते हैं, कौन ना कौन सरफिरा इंसान गुरुजी को परेशान करने बहुत ज्यादा है। लोग कहते हैं ना कि कुछ आदमी यदि अच्छा नहीं कर सकते तो दूसरों का बुरा करने के बारे में जरूर सोचते हैं। बाबा बागेश्वर से जलने वालों की संख्या कम नहीं है, क्योंकि गुरुजी ने कई पाखंडी बाबा और तांत्रिकों का धंधा बंद करवा दिया जो केवल धर्म के नाम पर लोगों को ठगने का काम करते हैं। जब से गुरुजी ने दरबार लगाना शुरू किया है, तब से बेखुले मंच से धर्म विरोधियों को ललकार कर चुनौती देते हैं। रामेश्वरम में गुरुजी की पहले दिन की कथा में हुआ बवाल। कथा में पहुंची एक विदेशी महिला और कथा होते देख कह दिया गुरुजी को पागल, तो सेवादार महिला को पकड़ के ले गए। गुरुजी के पास मंच पर उसके कपड़े भी विदेशी थे। गुरुजी ने कहा, क्यों लाए हो इसे यहां? तब सेवादारों ने गुरुजी को पूरी बात बताई। फिर गुरुजी बोले, कोई बात नहीं, बोलने दो। फिर वह महिला मंच पर ही गालियां देने लगी और कहने लगी, क्या ड्रामा मचा लगा है, और काफी देर सेवादारों के साथ बहस हो गई। फिर उस महिला ने हनुमान जी को ही ड्रामाबाज बोल दिया और भी बहुत कुछ। तब गुरुजी को गुस्सा आ गया और कहा, शांत हो जाओ। फिर भी महिला बोली, क्या कर लोगे, यदि कोई शक्ति है तो दिखाओ, मुझे, मैं तैयार हूं। गुरुजी ने बहुत समझाया पर महिला नहीं मानी। तब गुरुजी ने कहा, कोई बात नहीं, आज तुम हनुमान जी की शक्ति की एक झलक देख लो। और फिर गुरुजी ने कुछ मंत्रों का उच्चारण किया और देखते ही देखते महिला की गर्दन बहुत लंबी हो गई, जिराफ की तरह। तब विदेशी महिला माफी मांगने लगी और गलती मानने लगी। फिर गुरुजी ने उसे पहले जैसा कर दिया। दोस्तों, बागेश्वर धाम में साक्षात बालाजी विराजमान हैं और इसका कई बार प्रमाण भी मिल चुका है। बहुत से चमत्कार भी देखने को मिले हैं। यदि आप भी बागेश्वर धाम के भक्त हो तो इस वीडियो को तीन लोगों तक जरूर शेयर करें और थोड़ा बागेश्वर धाम का प्रचार करके पुण्य प्राप्त करें। यह जानकारी हमें सोशल मीडिया से प्राप्त हुई है। हमारा चैनल इसकी पुष्टि नहीं करता। धन्यवाद।